गोर्धन परवत निर्मान है तू गो माता की रक्षा और सुरक्षा के लिए रखा गया आयोजन मंसुर जिदे के शामगर में गो माता पेमी भक्तो दुआरा शामगर नगर में गोर्धन परवत का निर्मान किया जाने को लेकर के केशयो माधव गोशाला समीति यहों गोर्ध लाना दुआरा कई बातों को लेकर के मंच से माध्यम से गो माता के विशेष्टाओं के बारे में बताया गया वहीं अज्यक्ष्टा के रूप में डाक्टर अमित भनोतिया केमिनेट मंत्री हर्दिप सिंग डंग सरक्षक केशो माधो गोशाला समिती के विक्रम प्रोहित रखा गया 네 मैं को लेकर के क्रीजी वीडियो के माध्यम से गोवरधन परवत की रूप रेखा बनाई गई सभी ने इसको सराया और इसको लेकर चरचा क्यां ईंगर में गोशाला का उपस्तित हुए सभी ने अपनी अपनी भागीदारी निभाने की बात कही गोशाला निर्मान को लेकर के केबिनेट मंत्री ने 5 लाग की गोशना करते हुए संयोग परदान किया शामगर समवाद दता संजे चोहान की रिपोर्ट स्री केशों मदो गोशाला मकडवन रोड शामगर एवं गोवर्धन परवत निर्मान समिती शामगर के सम्यूकत तत्व दान में एक शाम गोमाता के नाम से बड़ा सुन दर साखारिकलं किया गया। इस कारिक्रम में आसीर वचन स्री राम जी राम जी महाराज मचलाना वालों के स्री मुख से हम सबको प्रात्त हुए और मद्यपरदेश शासन के केमिनेट मंत्री स्री हर्दिप सिंग्जी डंग की अध्यक्षता में एवं परमसम्मानिय डाक्टर स्री अमीटी दनोतिया के सांधिति में ये कारिक्रम संपन्न हुआ इस कारिक्रम के अंदर गवर्दन प्रवत पर निर्वान होने जा रही बड़ी सुन्दर सी गउशाला जिस गउशाला के अंदर बड़ा सुन्दर सा बगीचा बच्चों के खेलने का पारक इत्यादी बड़ी सुन्दर सी विवस्ता 3D वीडियो के माध्यम से स्क्रीन पर पताई गई और समस्त दान दाताओं ने जिसकी भूरी भूरी प्रसंसा करके अपने दोनों हातों से गउशाला के निर्मान के लिए अपनी अपनी ओर से दान की गोशना की गई है जिसमें आदेनी स्री हर्दिव सिंगी डंग के माध्यम से आने वाले शक्त्र में 5 लाग की दाशी की गोशना की गई साथ ही करी दान दाताओं ने अपनी ओर से बड़ी सुंदर सुंदर दान की गोशना की है आने वाले समय में बहुत जल्दी एक बड़ी सुंदर सी गउशाला शामगर नगर के अंदर बनने जारी है जिसमें आप सभी दान दाताओं का सहयोग अप झाल मात रगी